स्वागत है आपका Today Current Affairs में शुरू करते हैं आज का प्रशन इजरायल पर इरान के हालिया हमले का कारण क्या है? A. दमिश्क में इरानी वानिज्य दूतावास पर इजरायली हमला B. सीरिया के ग्रह युद्ध में इजरायल का हस्तक्षिप C. इरान की परमानों हत्यारों की गुप खोज D. हिजबुल्ला को इरान का समर्थन A. दमिश्क में इरानी वानिज्य दूतावास पर इजरायली हमला 13. अप्रेल 2024 को इरान ने 300 से अधिक ड्रोन और मिसाइलों को तैनात करके इजरायल पर एक अभूत पूर्व हमला किया ये हमला एक अप्रेल को सीरिया के दमिश्क में एक इरानी राजने एक परिसर पर इजरायली हमले के प्रतिशोद में था अगला प्राशन हाल ही में जारी वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स में भारत की रैंक किया है ए 10, बी 20, सी 30, दी 40, आंसर ए 10 एक्स्प्लेनेशन हाल ही में शोट करताओं की एक अंतराश्ट्रिय टीम ने विश्व साइबर अपराद सूचकान जारी किया है नए शोट के अनुसार भारत साइबर अपराद में 10 में स्थान पर है जिसमें अग्रिन शुल्ड भूपतान करने के लिए लोगों से जुली दोखाधरी सबसे आम प्रकार है इसके तहट दुनिया के लगभग 100 देशों की रैंकिन तैयार की गई है इस सूची में रूस शीर्ष पर है और उसके बाद युक्रेंट, चीन, अमेरिका, नाइजिरिया और रोमानिया है उत्तर कॉरिया रैंकिन में साथवे स्थान पर है अगला प्राश बाईजू इंडिया के CEO कौन थे जिन्होंने अपने पत से इस्तीफा दे दिया है ए विवेक अग्निहुत्री, बी अर्जुन मोहन, सी विनीट सकसेना, डियलख पांडे, आंसर, बी अर्जुन मोहन एकस्प्लीनेशन, बाईजू इंडिया के CEO अर्जुन मोहन ने Maaid Tech Company के CEO पद से इस्तीफा दे दिया है बाईजू इंडिया का नितरित्व अब संस्थापक बाईजू रवींद्रन करेंगे अर्जुन मोहन ने एडटेक कमपनी के बढ़ते संगर्शों के बीच सिर्फ साथ महीने बाद इस्तीफा दे दिया है हाल के महीनों में लगभग 1500 कर्मचारियों ने कमपनी छोड़ दी है पिछले साल एडी ने कमपनी के संस्थापक बाईजू रवींदरन और कमपनी के बेंगलूरू स्थित परिसरों में तलाशी दी थी तब उसे विदेशी फंडिंग से संबंधित कानूनों के उल्लंगन से जुड़े कई दस्तावेज और डिजिटल सबूत मिले थे अगला प्रश्न विश्व कला दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है A 12 April, B 13 April, C 14 April, D 15 April, Answer D 15 April, Explanation विश्व कला दिवस, World Art Day, प्रतिवर्ष 15 April को पूरी दुनिया में मनाया जाता है ये दिवस, कलात्मक अभिगर्तियों की विविद्ता के बारे में जागरूपता और कलात्मक कृतियों और समाज के बीट संबंधों को मजबूर करने के उद्देशे से मनाया जाता है। विश्वकला दिवस की आधिकारिक तौर पर स्थापना 15 अप्रेल 2012 को मेक्सिको में International Association of Art की एक बैठक के दोरान की गई थी। अगला प्राशनी। प्राश्ट्रियम महिला होकी टीम के कोच के रूप में चुना है। एक अकबार की रिपोर्ट के मुताबिक उन्हें 2028 लॉस एंजल्स ओलम्पिक तक के लिए कोच नियुक्त किया जाएगा।